अहंकारी गुलाब की कहानी। एक बार की बात है, दूर एक रेगिस्तान में एक गुलाब का पौधा था जिसे अपने सुंदर रूप पर बहुत गर्व था। उसकी एकमात्र शिकायत ये थी कि एक बदसूरत कैक्टस उसके बगल में बढ़ रहा था। हर दिन सुंदर गुलाब कैक्टस का अपमान करता था और उसके लुक्स पर उसका मजाक उड़ाता था, जबकि कैक्टस चुप रहता था। आसपास के अन्य सभी पौधों ने गुलाब को समझाने की कोशिश की, लेकिन वह भी अपने ही रूप से प्रभावित था। एक चिलचिलाती गर्मी, रेगिस्तान सूख गया और पौधों के लिए पानी नहीं बचा। गुलाब जल्दी मुरझाने लगा। उसकी सुंदर पंखुड़ियां सूख गईं, अपना रसीला रंग खो दिया। एक दिन दोपहर में गुलाब ने ये नज़ारा देखा कि एक गौरैया कुछ पानी पीने के लिए अपनी चोंच को कैक्टस में डुबा रही थी। ये देखकर गुलाब के मन में कुछ संकोच हुआ। हालांकि शर्म आ रही थी, फिर भी गुलाब ने कैक्टस से पूछा कि क्या उसे कुछ पानी मिल सकता है। इसके जवाब में दयालु कैक्टस आसानी से सहमत हो गया। गुलाब को अपनी गलती का एहसास हुआ। वहीं दोनों ने एक दूसरे की मदद कर इस कठिन गर्मी को पार कर लिया। सीख। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि खुशी का पीछा मत करो, जीवन का आनंद लो। चींटियां और टिड्डे की कहानी। बहुत दिनों पुरानी बात है, एक जंगल में चींटियां और एक टिड्डा रहा करते थे। जैसे ही पतझड़ का मौसम समाप्त होने वाला था, चींटियों का एक परिवार भोजन, लाठी और सूखे पत्ते इकट्ठा करने में व्यस्त था। टिड्डा दूर से देख रहा था कि चींटियां अपने काम में बहुत ही व्यस्त नजर आ रही थी। वहीं वो पास में धूप सेक रहा था। उसके मन में एक विचार आया और वो टिड्डा वहां चला गया और उसने चींटियों से पूछा, इतने अच्छे दिन पर तुम क्या कर रही हो? इस पर एक चींटी ने जवाब दिया, हम ठंड के लिए तैयार हो रहे हैं। आपको कुछ खाना भी स्टोर करना चाहिए। चींटी की बात सुनकर टिड्डा हंसा और वहां से चला गया। वो सूरज और तितलियों के पीछे भागने लगा। जैसे जैसे चींटियां चरती रहीं, वैसे वैसे दिन बीतते गए, जबकि टिड्डे ने सुस्ती में ऐसे ही दिन बिताए। एक सुबह टिड्डा एक ठंडी सुबह के लिए उठा और जमीन बर्फ से ढकी हुई थी। कीट भोजन की तलाश में इधर उधर भटकता रहा, लेकिन उसे कुछ नहीं मिला। उसे उस दिन भूखा रहना पड़ा। उसे अपने गलती का एहसास हुआ और वो सोचने लगा कि चींटियां सही थीं। सीख। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि समय किसी का भी इंतजार नहीं करता है। हमें समय रहते ही उस समय में मौके का फायदा उठाना चाहिए। अपने भविष्य की तैयारी के लिए वर्तमान के समय से कोई सही समय नहीं है।